नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे और आज आपसे दो अनुरोध ज्ञापित करूंगा। आशा है आप उसे स्वीकार करेंगे। पहला अनुरोध यह है कि हमने नया मोबाइल प्रयोग में लाया लगभग पंद्रह दिन पहले। पहले वाले मोबाइल में जो नंबर थे नाम के साथ जिनका अंकन किया गया था, मानवीय भूल कहें अथवा तकनीकी जानकारी का अभाव, वे नाम बहुलता में हजारों नाम ऐसे हैं जो नहीं आ पाए इस मोबाइल में। काफ़ी प्रयास के बाद भी वह नहीं आ पा रहे हैं। बहुत से मित्र ऐसे जुड़े हुए थे जिनसे बहुत बार बातचीत हुई है, लेकिन उनका नाम हमारे नए वाले मोबाइल में नहीं है। इसलिए उनका कोई मैसेज आता होगा तो उन्हें तो यह पता है कि ब्रजभूषण दुबे जी से हमारी कई बार बातचीत हुई है और वह इसका संज्ञान नहीं ले रहे हैं। तो अनुरोध नंबर एक कि आप नया जो मैसेज करेंगे उसमें आप अपने नाम का उल्लेख करेंगे, जिससे कि हम अपने नई वाली मोबाइल में उसे संरक्षित कर सकेंगे, सेव कर लेंगे। फिर वैचारिक आदान प्रदान और जो भी सूचनाएं होंगी वो आप सभी का हम ग्रहण करेंगे और अपनी बात आप तक पहुंचाएंगे। बहुत से लोग हेलो हाय कर देते हैं, कैसे हैं, क्या हो रहा है, बड़ा दुख हुआ माताजी का। तो मैं देखता हूँ, यद्यपि समय इस समय आ, कम मिल पा रहा है, सुबह से आ, शाम तक रात तक लोगों का आना जाना लगा रहता है। जो अपने शुभेच्छु हैं, जो हमारे प्रति शुभ भाव रखते हैं, वह माता जी के देहावसान पर आते भी हैं, आ भी रहे हैं। और फिर संचार जनित माध्यमों से वे इसके लिए खेद प्रकाश कर रहे हैं और परमात्मा से प्रार्थना कर रहे हैं कि उन्हें ऊपर वाला अपने चरणों में स्थान दे। आप सभी इस बात से भिज्ञ हैं कि माता जी का देहावसान मंगलवार सात जनवरी को हो गया था और हम लोग उसी कार्यक्रम में लगे हुए हैं। मुझे लगा कि कुछ परंपराओं को तोड़ा जाए और जैसे मृत्यु भोज इत्यादि पर जो फालतू के खर्च हैं उसे कम किया जाए, क्योंकि कमज़ोर लोग अपना खेत बेच करके, बंधक रख करके, क्योंकि एक दिक्कत आती है, लोगवा का कही, देहाती भाषा है, लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा, समाज क्या कहेगा, करना है कुछ बेहतर करना है। अब मान लीजिए माताजी तो पुरानी थी, अगर नई मृत्यु हो जाती है, दुर्घटनाओं में मृत्यु होती है, तो भी लोग वह काम करेंगे। ऐसे में आने वाले समय में हम इसे और भी संक्षेप में कैसे किया जा सकता है, आडंबर रहित कैसे करना चाहिए, सादे रूप में हम कैसे निपटाएं, हम लोग करेंगे। इस बार भी मैं चाह रहा था कि हम ऐसी बस्तियों में जाएंगे, बच्चों को कपड़े देंगे, कापी किताब देंगे, झोले देंगे, जूता मोजा देंगे, कुछ ऐसे उस खर्च को हम इस रूप में करेंगे। बहरहाल अभी उस परंपरा को मैं तोड़ने में अपने आप को असफल महसूस कर रहा हूँ, लेकिन बात निकली है तो दूर तलक जाएगी, शुरुआत हुई तो कोई बात नहीं। तो हम लोग वह सारे कार्यक्रम विधि विधान से संपादित किए जा रहे हैं, जैसे रोज़ नहाना है, फिर दसवें के दिन सिर मुड़वाना है, फिर पंडित जी लोगों को देना है, फिर इसमें सबका लाभ है। जैसे जो परंपराएं बनी थी उसका भी बड़ा मनोवैज्ञानिक पक्ष था, उसमें तमाम लोग जुड़े थे, सबका जैसे सभी को मिलता था, सभी का हित उसमें था। जैसे दर्जी कपड़ा सिलेंगे, फिर जो नाई हैं उनका हित उससे जुड़ा था, जो कुम्हार हैं उनको बर्तन का, जैसे हमने कुल्हड़ बोला है चार हज़ार कुल्हड़ बनवाने के लिए। <coughs> हम कल गए थे उनके घर, जो हमारे कुम्हार हैं, तो दुखी भैया हैं, सुखी सुखी और दुखी भैया, तो दुखी भैया के घर हम गए थे, भाभी थी, चाय वाय पिलाई, तो चार हज़ार कुल्हड़ हमने कहा कम से कम, अब जितना बना सकें वो लोग, पाँच हज़ार हम चाह रहे थे, चार हज़ार वो लोग बनाएंगे, मौसम ठीक रहा तो वो लोग बना के दे देंगे। हम लोग पहले से भी बीस वर्षों से प्लास्टिक का प्रयोग नहीं करते हैं, ये आचरण में ढाल करके तब ललकारते हैं। ऐसे नहीं होता है कि आप, आप ऐसे गंदा कृत्य करते रहें और दूसरे से अच्छा कहेंगे। चलिए, एक तो यह रहा। तो आप हमें अपना नाम लिख करके, स्थान लिख करके मैसेज करेंगे। दो तीन दिन चार दिन में मैं सभी का सेव कर लूँगा। दूसरा जो अनुरोध मुझे आप सभी तक पहुंचाना था वो यह है कि सत्रह जनवरी को दसवां है। दसवां के दिन जो महाब्राह्मण होते हैं लोग, उन लोगों को दान पुण्य किया जाता है, कुछ चारपाई, कुछ और वस्त्र, अन्न, कुछ द्रव्य ऐसे दिया जाता है। फिर उसके बाद एक होता है बारहवें दिन, एक और होता है जिसमें पुरोहित लोगों को दान दिया जाता है, कुछ और भी कार्यक्रम होते हैं। और उसके बाद अगले दिन यानी तेरहवीं तेरहवें दिन त्रयोदशी त्रयोदशाह ऐसे कहा जाता है। तो उस दिन लोग खाते पीते हैं, फिर लोग आपस में दुख बांटते हैं, रिश्ते नाते के लोग आते हैं, इष्ट मित्र लोग आते हैं। तो हम संक्षेप में करने का था, लेकिन अब माताजी वृद्ध थी, कोई ऐसा नहीं है, तो सभी के परामर्श से हम लोग ठीक से करेंगे। मैं उस दिन के लिए 20 तारीख को, 20 जनवरी को यह त्रयोदशी का कार्यक्रम है। वैसे तो ग्लोबल रूप से जुड़े हुए मित्र हैं, देश के कोने-कोने से जुड़े हुए मित्र हैं, सबका आना संभव नहीं है। बहुत से लोगों का फ़ोन आया, उन्होंने कहा दुबे सर हम आना चाहते हैं, भैया हम आना चाहते हैं। तो हमने कहा भैया आप देख लीजिए, मैं मना तो नहीं करूँगा, लेकिन ठंड का मौसम है, आना जाना, फिर आने जाने में किसी को ट्रेन से आना है, किसी को बस से आना है, पैसे का भी अपव्यय होगा। तो आप अगर वहाँ से भी आपकी संवेदना हमारे तक पहुँच रही है, जो लोग आना चाहें हम उनके लिए इनकार नहीं करेंगे। और भी अवसर है, आगे भी अवसर आएंगे, शादी विवाह है बच्चों का, तो अब यह एक बड़ा परिवार है, ग्लोबल रूप से हम लोग जुड़े हुए हैं और वैश्विक दोस्ती का एक बड़ा स्तंभ है यह व्हाट्सएप, फेसबुक और यूट्यूब, जिसका महत्व हम समझते हैं। आप सभी एक अनुरोध पर आप लोग हमेशा तैयार रहते हैं। कभी अगर मन हताश होता है तब भी आप मनोबल बढ़ाते हैं, गलतियाँ होती हैं तब भी आप हमें चेताते हैं। भगवान राम ने कहा था कि जो अनीति कछु भाखों भाई ताओ मोहि बरजो भय बिसराई। उन्होंने कहा अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं तो प्रजा का, लोगों का अधिकार है कि हमें वह डांटें, हमें वह रास्ता दिखाएं। उस काम को आप लोग करते रहते हैं। जो भी हमारे ग्लोबल रूप से जुड़े हुए हैं आदरणीय दोस्त हैं, इस काम को करते रहते हैं। मैं भी सचेत हो जाता हूँ, कहीं गलती हो जाती है तो आप सभी बताते हैं कि यह चूक हुई है, कभी मानवीय भूल हो जाती है तो भी। तो इससे लगता है कि आ, कुछ मित्र ऐसे हैं जो पूरा वीडियो देखते हैं और एक-एक मामले का विवेचन करते हैं, सम्यक अध्ययनोपरांत वो हमें बताते भी हैं, शाबाशी भी देते हैं और गलती होती है तो उसे भी सुधारने के लिए हमसे कहते हैं। आ, कुछ लोग अनुरोध करते हैं, कुछ डांटते भी हैं, कुछ लोग कड़ाई से भी कहते हैं, सभी का सम्मान। तो 20 जनवरी को माता जी का त्रयोदशा है, आ, उसमें हम लोग खाने पीने का कार्यक्रम करेंगे, हज़ारों लोग आएंगे। गांव भी हमारा बड़ा है, गांव में हम लोग जुड़े हैं सभी से। और हम हमारा घर जहाँ है उसके अगल बगल पंडित जी लोग हैं, राजपूत बिरादरी है, बनिया बिरादरी के लोग हैं, ठठेरा लोग हैं, कुशवाहा जी लोग हैं, मुसलमान भाई लोग हैं और इसके अतिरिक्त और भी कई जातियों के लोग हैं। तो एक कभी लगता नहीं जैसे एक अच्छा समूह है, अच्छी भावनाओं से ओत-प्रोत लोग हैं। तो सभी से है, सभी के घर आना जाना है। फिर कुछ कन्नौजिया साहब लोग हैं, फिर कुछ वह लोग हैं, बांसफोर लोग हैं, ऐसे लोग हैं, तो उनके साथ भी है, सभी के साथ बड़े हैं तो भैया चाचा वह लोग कहते हैं, हम लोगों को भी कहते हैं। तो ऐसे बहुत बहुत अच्छा है। कभी आप आएंगे तो आप देखेंगे कि कितना पवित्र भाव है, कितने कितने अच्छे ढंग से यहाँ लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बड़ा ममत्व है, बड़ा प्यार है। तो अनुरोध दो थे, दोनों आपने ध्यान से सुना और आशा करता हूँ कि आपका स्नेह स्रोत हमारे लिए सूखेगा नहीं और आप हमेशा मनोबल बढ़ाते रहेंगे। जो लोग आना चाहें, मैं नंबर बता देता हूँ, कुछ नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। अपना नंबर जिससे मैं व्हाट्सअप चलाता हूँ, जिसे मैं जिस पर फ़ोन रिसीव भी करता हूँ, वो हमारा नंबर है चौरानवे बावन चार सौ पचपन चार सौ चौवालीस, nine four five two 94 52 455, 455444, ऐसे हमारा नंबर है। और भी मैं कुछ मित्रों का नंबर दे दूंगा जो सतत फ़ोन आपका रिसीव करेंगे, आपको समुचित उत्तर देंगे और आना चाहें तो रास्ता बताएंगे। यहाँ 20 तारीख को खाना पीना तो साथ में होगा ही, रुकने का भी इंतजाम रहेगा। आप 21 को 22 को जब जाना चाहें जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और लेकिन इसलिए आपको परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है कि भैया चले नहीं तो दुबे जी क्या कहेंगे। बहुत अवसर है, आगे बहुत लोग आते जाते रहते हैं, बहुत मित्र आते हैं, कुछ मित्र आए भी हैं, कुछ रुके हैं, कुछ जा रहे हैं, कुछ आके रुक के जा रहे हैं, तो जैसा आप चाहें। और वहाँ से भी आप माता जी के लिए आप लगातार परमात्मा से प्रार्थना कर ही रहे हैं, वह उन्हें मिल रहा है और हमारा भी मनोबल बढ़ रहा है। सभी आत्मीय दोस्तों को जो सार्वभौमिक रूप से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मुझ सहित हमारे पूरे परिवार को, परिवार के तरफ से हमारे पिताजी ने वह किया है जो मुंडन करवा करके जो वो करते हैं अंतिम संस्कार, तो वही कर रहे हैं। 82 साल उम्र है, उसको संपादित कर रहे हैं, रोज़ जा कर के पानी देना। और ठीक है, एक भूलने का तरीका है, यह भी है, एक धार्मिक भी है, और आदमी उससे रहेगा कि आज यह करना है, कल वह करना है, उनको बुलाना है, और सबको जोड़ा गया है। सबके बाद मोक्ष तभी मिलेगा जब बांसफोर जो डोम जात के लोग हैं वो आएंगे और उनकी मनोकामना को हम पूर्ण करेंगे, जो भी हम देंगे, उन जो भी मांगेंगे स्वेच्छा से हम देंगे। और उसके बाद जब वो अब बोलेंगे कि यज्ञ पूरा हो गया, यज्ञ पूरा, तभी बताते हैं कि यहाँ से आत्मा ठीक है, जो भी हो उस पचड़े में ना आप पड़ें ना मुझे पढ़ने की आवश्यकता है। इतना तो ज़रूर है कि दिमाग बटा रहेगा, आप उसमें लगातार डीप में नहीं जाएंगे। यह करना है, वह करना है, उनको बुलाना है, वह करना है, फूल मंगाना है और यह पूजा कराना है, ऐसे करना है उनको उनको। और लगातार मैं उनके लिए भी कर रहा हूँ जो नीडी हैं, कुछ कापी किताब, कुछ कलम, कुछ ऐसे साबुन तेल कपड़ा, कुछ ऐसे करता रहूँगा। आप सभी अच्छे हैं और आप सभी का स्नेह हमेशा मिलता रहेगा। ब्रजभूषण दुबे और उनके तरफ, उनके परिवार के तरफ से सभी आत्मीय दोस्तों को विनम्र भाव से सादर नमस्कार।